कोरोना जंकरमन ने इंदौर में एक बार फिर दस तक दे दी है पिछले तीन दिनों की बात करें तो आठ पॉजिटिव मरीज इंदौर में मिले हैं जिसकी जानकारी स्वास्त बिभाग सेमचो डॉक्टर बीयस सत्या ने दी है हाला कि सभी मरीज गंभीर नहीं है और होम आइसोलेशन में रखा गया है पिछले दो लहर में कोरोना होट स्पोर्ट बने इंदौर में एक बार फिर कोरोना की वापसी हो गई है इंदौर में पिछले तीन दिनों के अंदर आठ मरीजों में कोरोना की पुस्टी हुई है वही को लेकर CMHO डॉक्टर बीए सेतिया ने बताया कि सर्दी खासी होने के चलते इन लोगों में प्राइवेट लैब में कोरोना जाज करवाई थी जिसमें इन्हें कोरोना की पुस्ती हुई है लेकिन राहत की बात यह है कि सभी में बहुत मामूली लक्षण है और घर पर ही आइस इसमें से दो बच्चे भी है एक आट साल का एक दस साल के बच्चे जिनको व्यक्षिन लगबाए कि दूसरे जो छे है उन लोगों खालती है से सर्दी बुखार वोगर सथा अलकाजा तो डाक्टर नों को एपड़ाइस किया था कि आप लोग अपना कोवीट का टेस्ट भी प्रिकासन तो रखना पड़ेगा अभी तो जो टेस्टिंग हो रहे हैं जिनको सिंटोमेटिक आ रहे हैं वो इस उन ही कि कोई ऐसे गंबी लक्षन नहीं है स्वास्त विभाग में मौसम आ रहे बदलाव को लेकर आम जनता से साफधानी बरतने और सर्दी खासी पर ततकाल उप्चार कराने के साथ ही डॉक्टरों से सलाह लेने की अपील की है ताकि फिर से कुरोना की रफ्तार को बढ़ाने से रो है